Hi friends, welcome back to audio Troops. I'm your technical friend Sandeep. कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूं दोस्तों बढ़िया ही होगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैंने बता बताने वाला हूं ये क्रॉसओवर जो Active Crossover है इसके कनेक्शंस के बारे में। तो दोस्तों मैंने आपको जो पहली वीडियो डाली थी इसके बारे में आपको जानकारी दी थी इस board के बारे में कि ये क्या काम करता है। अगर नहीं देखी है तो पहले वो वाली वीडियो देख लो जाके, ताकि आपको पता लगे कि Active Crossover का एक्चुअली क्या काम होता है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ एक बहुत ही ज़रूरी काम, और वो ज़रूरी काम ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। ठीक है दोस्तों, तो लाइक कर देना वीडियो को और बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों ये board मैं आपको इसकी जानकारी कम्प्लीटली ऑलरेडी दे चुका हूँ पहले वाली वीडियो में। जिस भी भाई ने नहीं देखी है जाके एक बार देख लो, चेकआउट कर लो। ठीक है दोस्तों, तो अब करते हैं इसके कनेक्शंस के बारे में बात। और कनेक्शंस की बात कुछ ऐसी है कि जो ये इसमें हमारे पास लगे हुए हैं पांच जैक, जिसको हम कनेक्टर भी बोल सकते हैं। एक ये वाला है, एक ये वाला है, एक ये वाला है, ये और ये। ठीक है, तो पांच हमारे पास इसमें लगे हुए हैं कनेक्टर। और ये कनेक्टर क्या काम करते हैं? ये काम करते हैं हमारे इसको कनेक्ट करने के लिए। तो पहले आते हैं सबसे पहले इस वाले कनेक्टर पे, जो कि अगर आपको दिखाई दे रहा है पास से, तो इस पे लिखा हुआ है बारह जीरो बारह। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि इसमें हमें सप्लाई देनी है बारह जीरो बारह, एक एम्पियर तक की सप्लाई इसमें आप दे सकते हो। ठीक है, तो इसमें transformer आप डायरेक्ट कनेक्ट करो बारह जीरो बारह का और ओके रिपोर्ट चल पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं, इसको घुमा लेते हैं थोड़ा सा। ये वाले इस साइड का जो कनेक्टर है इसमें, तो आपको पता है कि ये वाला जो सेक्शन है ये ट्रेबल के लिए है, और ट्रेबल की जो हम आउटपुट लेंगे वो हम लेंगे इससे, इस कनेक्टर से। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गई हमारी ट्रेबल की आउटपुट। अब आते हैं हमारे मिड के सेक्शन पे। तो जो ये वाला सेक्शन है, ये वाला है हमारा मिड का सेक्शन, और यहाँ से हम इसमें लिखा हुआ है देखो मिड आउट। ठीक है, ऐसे करके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है मिड आउट, तो यहाँ पे जो है आउटपुट हम लेंगे, कनेक्टर लगाएंगे मिड की आउटपुट लेने के लिए। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं लेफ्ट में, ये हो गया हमारा लो आउट। तो लो आउट का मतलब ये हमारा सेक्शन है बेस का, तो हम जो ये यहाँ से आउटपुट लेंगे, ठीक है, वो किसकी लेंगे, बेस की। ठीक है दोस्तों, तो अब आती है ये वाला कनेक्टर जो हमारा बच गया, और यहाँ पे आपको साफ साफ लिखाई दे दिखाई दे रहा है कि इनपुट लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पर इनपुट देंगे इस board में। ठीक है दोस्तों, तो ये है हमारे पांच कनेक्टर। ठीक है, इनसे हम क्या करेंगे कि ये वाले हम इनपुट आउटपुट और सप्लाई देंगे। ठीक है दोस्तों, अगर अब ये board आपको परचेज करना है तो आप कर सकते हो, कनेक्शंस में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, सब पे कनेक्ट कनेक्टर लगे हुए हैं, कनेक्टर जो वायर वाले कनेक्टर हैं वो भी आपको साथ में मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो और फिर भी अगर कोई दिक्कत आती है कनेक्शन करने में तो आप कॉल या मैसेज तो कर ही सकते हो। तो अब बारी आती है आपकी वीडियो को लाइक ठोक देने की और चैनल को सब्सक्राइब करने की। तो दोस्तों अगर आपको ये board चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, आपको पता ही है कि आप क्या कर सकते हैं। नंबर उठाओ और मैसेज करो डायरेक्ट, या फिर कॉल करो। कॉल का रिप्लाई नहीं मिलता है तो आप मैसेज में अपनी क्वेरी छोड़ सकते हैं, टाइम लगते ही रिप्लाई मिल जाएगा आपको। ठीक है दोस्तों, स्टॉक में अवेलेबल है board, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।